हेलो फ्रेंड्स, क्या किसी महिला को दो बच्चेदानी हो सकती है? ये सच है या मिथ है? ये क्या ऐसे भी कोई पॉसिबिलिटी होती है कि दो दो बच्चेदानी हो सके? तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको इसी मिथ के बारे में बताने जा रही हूँ कि क्या दो बच्चेदानी पॉसिबल है। जी हाँ, डेफिनेटली दो बच्चेदानी पॉसिबल है। जब भ्रूण माँ के पेट के अंदर होता है और जब सारे ऑर्गन्स का डेवलपमेंट हो रहा होता है तो महिला के शरीर के अंदर यानी बच्चे के शरीर में दो बच्चेदानी होती है और दोनों बच्चेदानी के जुड़ने से, आपस में मिलने से एक बच्चेदानी बनती है। अब यदि ये बच्चेदानी पूरी तरीके से सही तरीके से नहीं जुड़ती है तो दो बच्चेदानी हो सकती है। कई बार रिपोर्ट के अंदर दो बच्चेदानी बताया जाता है, लेकिन जनरली वो एक बच्चेदानी होकर उसके बीच में पर्दा हो सकता है। तो बहुत सारे वैरायटीज़ होते हैं, दो बच्चेदानी से एक बच्चेदानी जब जुड़ती है तो उसमें कई सारी तरीके से जुड़ सकती है और कई सारी तरीके की खराबियाँ हो सकती है। और ये जितनी भी बीमारियाँ हैं इन सबको मुलेरियन अनॉमलीज के नाम से जानते हैं। तो आज हम पूरी बात करेंगे कि मुलेरियन अनॉमलीज में क्या-क्या शामिल है, कौन-कौन सी खराबियाँ हो सकती है, उनके क्या-क्या इलाज है। तो आप इसमें देखेंगे कि ये तो नॉर्मल uterus है, यानी कि ये नॉर्मल शेप है बच्चेदानी का, बट ये बच्चेदानी इस तरीके की दो बच्चेदानी से मिलकर बनी होती है। तो यानी कि आप देखेंगे दो बच्चेदानी है जो जुड़कर इस तरीके की बच्चेदानी बनती है। अब यदि दो बच्चेदानी नहीं हो, सिर्फ एक ही हो, तो इस तरीके का भी बीमारी हो सकता है जिसको कि यूनिकॉर्नुएट uterus कहते हैं। और यदि दो बच्चेदानी है बिल्कुल सेपरेट है, जैसे एक ट्यूब है यानी कि एक नली है, ये बच्चेदानी का मुंह है, तो दो मुख हैं और बीच में भी कई बार वजाइना के अंदर भी पर्दा होता है, तो यानी कि सेपरेट वजाइना हो सकती है और दो बच्चेदानी पूरी तरीके से सेपरेट हो सकती है। अब यदि ये बच्चेदानी सिर्फ नीचे नीचे से जुड़ती है और ऊपर से नहीं जुड़ती है तो ये इस तरीके का भी हो सकता है कि बीच में पर्दा है, ऊपर से जुड़ी नहीं है और नीचे से जुड़ गई है, एक बच्चेदानी है, तो इसको हम बाइकॉर्नुएट uterus कहते हैं। लेकिन यदि पूरी बच्चेदानी जुड़ गई है लेकिन अंदर का पर्दा नहीं गया है तो उसको हम सेप्टम uterus कहते हैं। यानी कि यदि आप एक्सरे कराएंगे तो आपको दो बच्चेदानी दिखेंगी, उसके अंदर एचएसजी के अंदर आपको दो बच्चेदानी दिखेंगी, बट सोनोग्राफी में आपको पता चलेगा कि ये सेप्टम है, पर्दा है बच्चेदानी के अंदर, सेप्टेट uterus कहते हैं। या फिर बच्चेदानी के अंदर ये पर्दा पूरे तरीके से नीचे तक ना होके आधा हो सकता है, थ्री फोर्थ होता है, हाफ हो सकता है, वन फोर्थ हो सकता है, यानी कि कंप्लीट सेप्टम हो सकता है या फिर ये पार्शियल सेप्टम हो सकता है। इसके अलावा अंदर की कैविटी की खराबी हो सकती है, यानी कि ये बिल्कुल थोड़ा सा सेप्टम होके एक तरीके से आर्कुएट uterus हो सकता है, या फिर ये टी शेप हो सकती है अंदर से कैविटी। तो इन सभी बीमारियों का इलाज अलग से किया जाता है। जब हम बच्चेदानी के अंदर नीचे से दूरबीन डालकर देखते हैं, यानी जब वजाइना से दूरबीन अंदर जाती है और हमें पता चलता है तो ये कैविटी नॉर्मल है, लेकिन जब बच्चेदानी के अंदर पर्दा होता है तो इस तरीके की दो कैविटी दिखती है।
और हम नीचे से सीजर डालकर यानी कैंची डालकर इस पर्दे को काट देते हैं और इस प्रकार की बच्चेदानी एक हो जाती है। और जब हम दूरबीन डालकर देखते हैं तो ये दूरबीन वाला व्यू है, तो बच्चेदानी ऊपर से एक बच्चेदानी ऐसे दिखती है, लेकिन यदि दो बच्चेदानी होगी तो एक इधर और एक इधर, दो अलग-अलग दिखेंगे। और आप रेफरेंस इमेज में देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको दो बच्चेदानी दिखाई जा रही हैं और ये जो हम दिखा रहे हैं ये एक बच्चेदानी है। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आया कि हमारे बचपन में यानी कि जब बच्चा बनता है तो दो बच्चेदानी होती है और जुड़कर एक बच्चेदानी बनती है। तो कई बार पूरी तरीके से जुड़ पाती, कई बार नहीं जुड़ पाती, कई बार पूरी जुड़ने के बाद अंदर का पर्दा रह जाता है और पर्दा भी कई बार पूरा होता है या आधा होता है या वन फोर्थ हो सकता है। तो बहुत सारी खराबियाँ हो सकती हैं, लेकिन सभी बीमारियों का इलाज संभव है। यदि पर्दा है तो नीचे से दूरबीन डालकर उसे कैंची से काट कर एक किया जाता है। दो बच्चेदानी है तो ऊपर से लेप्रोस्कोपी से यानी पेट में से दूरबीन डालकर उनको जोड़ा जाता है और बच्चेदानी को एक किया जाता है, और ताकि आपको नॉर्मली आराम से प्रेगनेंसी हो सके और बच्चेदानी के अंदर इतना स्पेस क्रिएट हो सके कि बच्चा उसके अंदर पूरी तरीके से बढ़ सके। क्योंकि यदि बच्चे की दानी के अंदर पर्दा है या दो बच्चेदानी है तो बच्चे को जगह कम मिलती है, तो अबॉर्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, प्रीटर्म डिलीवरी के चांसेस बढ़ जाते हैं, बच्चा कमज़ोर पैदा हो सकता है या बच्चा खराब हो सकता है। तो इतनी सारी तकलीफ़ें हो सकती हैं। तो यदि आपको ऐसा बताया गया है कि दो बच्चेदानी हैं तो ये डेफिनेटली पॉसिबल है और इसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसका दूरबीन से इलाज संभव है, आराम से दूरबीन डालकर देखकर उसका इलाज किया जाता है। और यदि हिस्टेरोस्कोपी की गई है, लेप्रोस्कोपी नहीं गई है, तो पेट के ऊपर किसी प्रकार का निशान नहीं आता, वजाइना के थ्रू नीचे से ही दूरबीन डालकर उसका इलाज कर दिया जाता है। तो इसे बहुत से फ़ायदे हैं दूरबीन के ऑपरेशन के कि बहुत जल्दी रिकवरी हो जाती है, चीरा निशान नहीं लगता है और कंप्लीट पूरा इलाज पॉसिबल है। तो अब आपको ये समझ में आ गया कि महिला के अंदर एक बच्चेदानी के अलावा दो बच्चेदानी भी हो सकती है, तो बिल्कुल भी चौंकिए नहीं, ये नॉर्मल है, हो सकता है, पॉसिबल है और उसका इलाज भी संभव है और दूरबीन से इलाज संभव है। बहुत जल्दी, बहुत आराम से, बहुत फास्ट इलाज होता है और ये दोबारा नहीं बनता है। एक बार इलाज होने के बाद ये कंप्लीट इलाज है, संपूर्ण इलाज है, दोबारा कभी भी नहीं बनता है। यदि ये आपको जानकारी अच्छी लगी तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर कीजिए। हो सकता है कि कोई इस बात को नहीं जानता हो और इस बारे में उसको भी जानकारी की आवश्यकता हो। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। और हमारे इंस्टाग्राम के लिंक को भी ज़रूर क्लिक कर लीजिए जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और हमसे इंस्टाग्राम पर भी आप जुड़ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।